Hello friends, welcome to I Can Make It You Zone आज का हमलोग का topic क्या है? आज हमलोग का topic है Unification of Britain तो आप कहेंगे कि ये topic तो बुक में है ही नहीं तो आपकोस ये topic बुक में नहीं है बुक में topic दियावा है The Strange Case of Britain अचली ये strange case मदब की Britain का एक अलग सा case इसके बारे में है तो काइंड आफ क्योंकि जो कि हम लोग लास्ट जो वीडियो में हम लोग में बात किये थे बाद आप अउनिफिकेशन आप जर्मनी हम लोग पड़ चुके है उनिफिकेशन आप इजाली पड़ चुके है और उसी के रो में जो है पुरा एक Great Britain जो है वो फॉर्म करता है ठीक है तो लेस्स स्टार्ट तो नो अबाट आप लिगे सबसे पहले यह यूनिफिकेशन को जानने से पहले हमें इंपॉर्टेंटी कुछ और चीज़े जाननी होगी जैसे कि हम लोग सबसे पहले जानना यह सरूरी होगा कि हम लोग अलग अलग नाम जैसे इंगलेंड, बृतें, ग्रेट बृतेंट, बृतिश आइल्स तो यह सब नाम अलग अलग हैं तो क्या यह उच अलग अलग कंट्रीज है यह क्या है यह बहुत स्टुरेंस को कंफूशन रहता है तो सबसे पहले यहां इस कंफूशन को दूर करना है इसके बाल हम जानेंगे कि जो यहनिफिकीशन के बात होगी वह इस से ही से कुछ रिलेटेड है तो वह हम लोग बात करेंगें तो सबसे पहले हैं मैं तो नहीं बनाया है लिकिन हमें आने आप को समझाने के लिए जो है इसके कंट्रीज के नाम लिख रहते हैं जैसे England जो है वो अलग है जिसको completely से ब्रीटेंड के सकते हैं यहां तीनों को मिला के क्या बन जाता है वो Great Britain बन जाता है next is Ireland Ireland जो है वो आइलेंड है Ireland plus Great Britain Great Britain का मतलब है यह तीनों ठीक है आइलेंड प्रीटेंड बनता है British Eyes यह बहुत ज्यादा आपको ध्यान में रखने के जरूरत है क्योंकि अभी जो हम लोग बात करने जा रहे हैं about the domination of England या फिर formation of Great Britain उसकी बात करने जा रहे है तो उसमें यहां आपको कोई confusion नहीं होनी चाहिए क्योंकि यहां बार-बार हम यहां आएंगे और मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगे तो यहां clear अभी आप समझेजें कि यह confusion बिलकुर नहीं रहना है कि United Kingdom क्या है Britain क्या है England क्या है Great Britain क्या है British or else क्या है यह clear होना बहुत जरूरी है तो यह चीज़ें आपको याद रखनी होगी ठीक है Now let's start जहां हम लोंने बात की Scotland, England और Wills की तो यह इस तीनों में जो है Britain का formation कैसे हुआ है इसके बारे में हम लोग जानेंगे तो सबसे पहला जो लाइन है जो बुक में आपके दिये हुए The formation of Britain was the result of a long drawn odd process That means कि यह जो Britain का formation हुआ है Great Britain का formation हुआ है यह कोई instant यह quick upheaval नहीं था कुछ ऐसा नहीं था कि अच्छानक से revolution हुआ और Great Britain का formation हुआ है no it is a long process बहुत लंबा process चला है तब जाकि यह Great Britain जो है उसका formation हुआ है तो यह process कैसे चला और इसमें क्या-क्या चीज़े हुए है हम लोग जाते है First of all it is written here no British nation before 18th century 18th century के पहले कोई British nation नहीं था यह सारी जो हम लोग कंट्रीज देख रहे हैं यह सब जो इसके अंदर जितने भी कंट्रीज आ रहे हैं यह सब इतने ग्रूप्स में डिवाइड थे हैं तो यह सब इतने ग्रूप्स में डिवाइड थे हैं Every country have their distinctive culture, distinctive language, पहने का तरीका, सब कुछ डिफरेंट था Here is written that different ethnic group in the British as own culture and political tradition उनों के अपने political traditions थे, अपने culture थे, अपने languages थे That means कि यहां जितने अब countries देख रहे हैं सब अलग तरकते, सब की अपनी अपनी एक ethnic group थी There were no British nation in starting till the 18th century 18th century तब कोई British nation नहीं था So this British nation का formation कैसे हुआ The English nation became more powerful, लेकिन यहां पर एक बात बता रही है कि इतने जो भी countries के हम लोग बात करेंगे Scotland, England, Wales, England इसमें England जो है वो उसका influence बढ़ता जा रहा था वो powerful होते जा रहा था, wealthy होते जा रहा था So what was the reason behind it? Aakip कैसे wealthy हो रहा था? So let me tell you, यह तो आप लोगों सब को मालू है कि industrialization सबसे पहले कहा हुआ था So industrialization world में सबसे पहले England में हुआ था तो definitely, definitely यह बात clear है कि जहां industrialization हुआ factors started to came up, trade शुरू हो गया तो वो country तो wealthy ही होगी अब जब एक country wealthy होती है तो उसके influence जहां डालना चाहता है वह start हो दाता है In 1868, England became constitutional monarchy अब देख लिए सिर्फ England की बात हो रही कि England earlier was a monarchy system वहां पर कॉंसा system चलता था Monarchy system चलता था वो राजा वजा जो थे But 1688 में जाके England became a constitutional monarchy that means constitution established हो गया Parliament established हो गया Monarchy थे लेकिन Monarchy जो है उनके rules किसके according चलेंगे ना with the help of a constitution Constitution के according वो चलेंगे तो यह अपर clear है कि 1688 में English was converted into monarchy to constitutional monarchy और उसके पाद क्या होए The Act of Union 1707 between England and Scotland एक kind of a treaty एक act होगा in the year 1707 और उसके एकॉन है England से Scotland को मिला दिया गया ठीक है अब यह मिला दिया गया यह कह सकते है कि England का influence इतना बढ़ गया कि उन्होंने Scotland को अपने में include कर लिया क्योंकि वह मैंने आपको बताया कि वह powerful हो चुका था wealthy हो चुका था तो सबसे पहले उन्होंने अपने आस पास के area को influence करना शुरू कर दिया अपने domination में लेना शुरू कर दिया तो यहां पर Wales पहले से थे England के साथ तो यहां पर Scotland जो है वह include होगे उनके domination के अंदर आगे किसके domination के अंदर England जो कि England powerful हो चुका था because of the industry relationship तो जहां यह England Scotland के बात किये Scotland earlier had a different culture Scotland के अपना एक culture था उसके अपने language थे लेकिन बात में England ने उसे अपने domination में ले लिया तो यहां चीज़े बनने लेगी there was a setback to Scottish culture Scottish culture Scotland के मैंने आपको पहली बत आया कि जितने भी countries थे सबके अपने अपने एक ethnic culture तो जब उसको dominate कर गिया गया बाइदा particular England तो definitely कि इसके culture को step back होगा ही होगा उसके culture को भी वो dominate करने की कोशिश करी है तो यहां पर इसी बात को बताया गया है Scottish culture को जो है एक बहुत बहुत जटका लगा क्योंकि अब उसको dominate कर रहे थे कौन England जो था वो protestant था Christianity में जो आप जाते है Catholic or Protestant ठीक है England जो था completely Protestant dominated था Scotland जो था Catholic तो यहां पर भी आप एक बात सकते हैं कि जहां England जो प्रोटेस्टेंट था और वो dominate कर चुका था Scotland को अपने domination ले चुका था यहां clear है कि कहीं नहीं Protestant भी Catholic के उपर dominate कर रहे होंगे तो यहां पर भी एक culture में setback हुआ secondly जो है religious matter है उस पे भी उनको domination हो गया by England Scottish Highlanders forbidden from their Gaelic language and national dress तो जैसे मैंने आपको बताया कि England England जो है वो Scotland को dominate करना शुरू कर दिया और पहले जो था every country had their own culture different languages तो यहां पर Scottish Highlander Scotland के जो लोग थे उनको जो है domination वो किसके domination में आ गया थे वो England के domination में आ गया थे तो अब उनके culture को भी setback हुआ अब किसमें इंक्रूट किया जाने लगा England का जो कुछर था वो अब डॉमिनेट किया जाने लगा और उनके जो language वहां पर गैलिक वो भी English जो है वो डॉमिनेट होने लगा था और उनके अपने language को जो है वो मना कर दिया गया था कि कोई लोग जो है यह language को अपने जो language थे वो नहीं बो सकता था वहां बोड़ा था वहां बोड़ा था सब चीज में वो डॉमिनेट कर रहे थे तो यहां एक बास सभी जो है किस तरह से इंग्लाइंड थे स्कॉट्लाइंड को अपने अंडर कर थे लिकिन यही पर स्टोरी खदब नहीं होती है ब्रिटेण का इंफरेंस खुष तो और ख़आ तो कहां बढ़ा स्टोरे ओफ आई-लाठ किस तरह से वहां great bridge और आई-लाठ को भी मर्श कर लिया गया चा सकते हैं greatbal iyton . अपने इंफरेंस में अपने यहालमिनेशन में भी हम लोग लग जानेंगे तो island is an island, ठीक है, island है और बिटेन जो है उसको अपने domination में लेना शुरू कर दिया, तो island के बादे में थोड़ी सी बाते हैं कि island was divided between protestant and catholic, island में भी बहुत बादी population जो protestant की भी थी और catholic की थी, यहां पर एक बात जिरूर ध्यान रखेगा कि यहां प्रोटेस्टन और catholic दोनों Christianity की तो है लेकिन यहां अगर इंगलाइंड का domination बढ़ता है तो यहां किसके उपर influence जादा होगा, है कि Catholic को जो है forbidden कर दिया जाएगा और इसको ज्यादा है जाएगा प्रोटेस्टन को है जाएगा क्योंकि England जो था वो पूरा का पूरा protestant जो है influencing country था तो यहां पर island में भी यही चीजे हो रहे थी English help the protestant to establish their domination, English help the protestant उनके सामने नाटिक पाए तो यह चीजे वो रहे थे, in fact महां पर revolution भी हुआ, revolt किया गया in 1798 which was failed, it was done by Wolf Tone and his United Irishman means Wolf Tone और उन्होंने बहुत सारे island के जो people है, जो they don't want to get into the influence of Britain, उन्होंने reward किया but it was failed and finally Ireland was incorporated in UK in 1801, में Ireland को भी किसके अंडल ले लिया गया, United Kingdom या you can say Great Britain का पाक बना लिया गया, that means कि इसको भी occupy कर लिया गया, और occupy कर लिया गया तो definitely यहां पर भी वही बात होगे कि उसके culture को, उसके language को, उसके religion को भी influence किया गया, उसको dominate किया गया, तो that means everywhere, अगर हम भी बात कर लिया तो यह जितने भी countries थे, सारे के ऊपर किसका domination हो गया, England का domination हो गया, सिर्फ domination नहीं हुआ, उन्होंने वहां पर अपने language, अपने culture, अपने dress, सब चीज़ को dominate करना शुरू कर दिया, इसलिए यहां पर अगर topic यह दिया गया है, the strange case of Britain, तो यहां पर unification की तो बात नहीं होगी, यहां पर Britain के domination की बात हम लोग क्या सकते है, जो Scotland में उन्होंने dominate किया, यह फिर Ireland में उन्होंने dominate किया, तो यहां clear है कि 1801 में यह जो British Isles के बात कर रहे हैं, वो पूरा complete हो गया, और उसमें सबसे ज्यादा powerful कौन थे, England थे, यहां clear हो गया, उसके बात अब यह तो clear है, कि Britain जो है वो अपने अंडर सारी countries को ले लिया, अपने domination में ले लिया, अब उसके बात है they had a celebration, और उनके domination के recording वहां, उनके अपने symbols जो है, वो लोग influence करना शुरू कर दिया, अगर जैसे British flag के बात करें, या फिर National Anthem जो वहां चलता था, वो National Anthem की बात करें, या फिर English language की बात करें, यह पूरे countries में जो है, इनका है influence रहे गया, टैपमिस की पूरे area, यह जो British Isles की बात करें, तो हर चकर जो है, पूरे आपको यह समघने से पहले आपको यह समझना बहुत जरूरी है, तो यहां पर आप सबसे पहले ध्राद दीजिएगा, अगर आपने यह समझ लिया, तो यह समझने में बहुत ज्यादा problem नहीं होगी, इससे बहुत important questions जो है, वह आपको मिलेंगे, जो आपके screen में आप देख रहे होंगे, तो answer के लिए आपको Scottish points अभू ले सकते हैं, और आपका answer prepared हो जाएगा, तो इसके बाद हम लोग बात करेंगे, कुछ topics और बचेवे हैं, तो we will meet in our next video, good bye and keep learning.